इस वीडियो में हम अलग-अलग polymers और उनके विशिष्ट उपयोगों पर विस्त्रित चर्चा करेंगे। साथ ही हम उनके साथ जुड़ी हुई समस्याओं पे भी ध्यान देंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि polymers लंबी श्रंखला वाले कार्बनिक अनु होते हैं जो repeating monomers unit से बने होते हैं। हम अपने दैनिक जीवन में भी कई तरह के natural polymers का इस्तिमाल करते हैं। रबर या हमारे शरीर में पाए जाने वाले proteins, carbohydrates और DNA जैसे कुछ नाम इसके उधारन हैं। हम आगे के वीडियो में अपना ध्यान synthetic polymers यानि संशलेशित बहुलकों पे केंद्रित करेंगे। प्लास्टिक एक सामान्य synthetic polymers है, जिसका इस्तिमाल हम अपनी daily life में वस्तुओं की packing से लगा कर जटिल building materials के निर्मान में करते हैं। हमारे घरों में प्लास्टिक का अत्यधिक इस्तिमाल होने के कारण लगभग एक चौथाई solid waste plastic होता है। इसके कुछ हिस्से को हम recycle करके हमारे परियावरन पर पढ़ने वाले प्रभाव को कम कर सकते हैं। यानि ऐसे प्लास्टिक जो हमारे परियावरन को नुकसान न पहुँंचाएं इस तरह की प्लास्टिक बनाना वैज्ञानिकों के लिए आज भी बड़ी चुनसाती है। की बोतलों और डब्बे बनाने में किया जाता है पॉली स्टाइडीन पॉली स्टाइडीन का इस्तिमाल पैकिंग में किया जाता है पॉली प्रोपेन का इस्तिमाल बोतलों के ढखकन प्लास्टिक की बोतल और प्लास्टिक पाइप बनाने में किया जाता है पॉली क्लोरो इथ जिसे PTFE भी कहते हैं का इस्तिमाल फ्राइंग पैंज में नॉन स्टिक पर चड़ाने में और घर्शन कम करने वाली सतह यानि बेरिंग्स बनाने में किया जाता है केवलर एक खास तरह का पॉलिमर है जिसका इस्तिमाल बुलेट प्रूफ विस्ट्स और जैकिट्स बनाने में किया जाता है नायलोन का उप्योग कपड़ों और कारपेट्स में किया जाता है जैसा कि आपने देखा कि प्लास्टिक्स हमारे जीवन का एक जरूरी हिصसा है उसके खास गुड़ों के कारण उसका इस्तिमाल हम कई तरियकों से और कई चीजों में करते हैं ये समझना जरूरी है कि polymers बनाने के लिए इस्तिमाल किये जाने वाले एलकेन मूनमर्स कच्चे तेल के कुछ हिस्तों में पाये जाते हैं और इसी लिए प्राकृतिक संसाधनों को बचाने के लिए और इन polymers का भविष्य में निर्मान करने के लिए प्लास्टिक को रिसाइकल करना कठिन है पॉलीमर्स का डिस्पोजल भी एक बड़ी समस्या है जैसा कि उपर बताया गया है कि polymers की सबसे बड़ी समस्या उनका नौन बायो डिग्रेडेबल होना है इसका मतलब यह है कि माइक्रो और्गेनिजम्स यानि सूख्षम जीव उनको प्राकृतिक रूप से विगठित नहीं कर सकते। पॉलीमर्स को जला कर उनका डिस्पोजल किया जा सकता है। पॉलीमर्स को जलाने पर हीट उत्पन होगी जिसका इस्तिमाल हम बिजली बनाने में कर सकते हैं। हलांकि पॉलीमर्स को जलाने से कई हानिकारक गैसे निकलती हैं जो पर्यावरन को नुक्सान मोचा सकती हैं और प्रदूशन का कारण बन सकती हैं। तो बाकरी में आपको polymers के महत्वकी सरहना करनी चाहिए अब आप दूसरे polymers के नाम उनकी उपयोगों के साथ लिख सकते हैं और साथ ही उनसे जुड़ी समस्याओं को भी लिख सकते हैं